हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं। आज है full moon. अभी मेरे को फुर्सत मिली है, कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा कुछ काम हो रहा था घर में, इसलिए मैं रेगुलर रीडिंग नहीं लेकर आ रही थी गाइस। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपके लिए एक ऑफ़र है। काफ़ी टाइम से मैं पर्सनल रीडिंग नहीं कर रही थी और counseling भी नहीं ले रही थी, और अभी मेरे को डिवाइन की कुछ गाइडेंस मिली तो उन्होंने कहा कि अब ज़रा स्टार्ट की जाए। ओके, तो मैं अभी स्टार्ट कर रही हूँ tarot reading, personal tarot reading. Description में मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दूँगी, डिस्क्रिप्शन में, नॉट कमेंट बॉक्स। ओके, तो उसमें से आप मेरा नंबर लेकर, और हाँ सबसे पहले कि मेरे पास पैसे नहीं है मैम, मैं ये हूँ मैं वो हूँ, बिल्कुल मुफ्त में तो पानी भी नहीं मिलता, ये मेरी एनर्जी है और एक्सचेंज, एनर्जी एक्सचेंज होना बहुत ज़रूरी है। जो भी है बिल्कुल आप पे करेंगे और फिर रीडिंग लेंगे, बिल्कुल भी एक्सक्यूजेस नहीं होगा गाइज। अगर आप अपने अंदर ये ब्लॉकेज रखेंगे तो आपके अंदर सबसे बड़ा ब्लॉकेज है कि आप हर चीज़ मुफ्त में पाना चाहते हैं, ठीक है। तो व्हाट्सएप पर आप मेरे से आ, आ, मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसको भी पर्सनल रीडिंग लेनी है, counseling लेनी है, फिफ्टीन हंड्रेड वन आवर, और नहीं तो मैं टू थाउजेंड में करती हूँ, ज़्यादातर मैं ट्वेंटी टू हंड्रेड हंड्रेड में करती थी, यानी बाईस सौ रुपये, और फिर मैंने दो हज़ार किए थे क्योंकि लोगों को बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन होने लगा था, आप बहुत महंगा करते हो, ये करते हो, लेकिन उन्हें नहीं पता एक घंटे में कितनी एनर्जी हमारी जाती है, ठीक है। तो मैंने एक ऑफ़र निकाला है, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग की है यहाँ से कि वन आवर के लिए सेशन लूँगी, उसमें counseling है आपकी, टैरो से आपकी एनर्जी पिक कर कर आपको बताऊँगी, और फिर जो भी गाइडेंस मिलेगी वो रेमेडीज़ आपको बताई जाएंगी और आपकी लाइफ झक्कास होने वाली है। तो फिर देर किस बात की है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में अपना मैं phone number डाल दूंगी, जिसको भी पर्सनल tarot reading या वन आवर का सेशन लेना है, बिल्कुल फिफ्टीन हंड्रेड, बिल्कुल मैं बता रही हूँ, और फिर आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। Okay, no if but, okay, कि इतना है उतना है, मैंने आपको बता दिया है। जो भी जिसको भी आना है बिल्कुल आप ले सकते हैं। तो शुरू करते हैं full moon पर आपके partner की क्या एनर्जी रहने वाली है। गाइज, आप लोगों को मैं बहुत मिस करती हूँ, आप लोग भी मुझे बहुत मिस करते हैं। आपकी मिसिंग एनर्जी मेरे को बहुत पिक होती है, आ, क्योंकि आप प्यार करते हैं मुझे और मैं भी आपको बहुत प्यार करती हूँ, इसमें कोई शक नहीं है। हम्म, चलिए देखते हैं आपके partner की full moon पर क्या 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 एनर्जी है। ओके, चलिए, Okay archangel Michael please मेरे व्यूवर्स के जो partner हैं उनकी full moon पर क्या current एनर्जी है, क्या सोच रहे हैं वो? Okay, emotional freedom, okay, intimacy, okay, spiritual maturity. एक और कार्ड लेते हैं हम, एक second guys. Hmm, soulmates, okay okay, divine pass, peace, divine angels, archangel Michael please बताइए। इनर पीस, मैनिफेस्टेशन, हाँ जी, the guard, the garden and boundaries. तो गाइज आपके जो partner हैं आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? full moon पर आपके partner का हार्ट चक्रा ओपन होता है और उनको आपकी बहुत मिसिंग एनर्जी, आपको मतलब उनकी बहुत मिसिंग एनर्जी फील हो रही है। Compatibility and worthiness, wow, the divine masculine. देखिए आपके जो partner हैं अपनी पावर में आ रहे हैं सबसे पहले तो, ठीक है, आपको अपनी एम्प्रेस समझते हैं। सेकंड, थर्ड, कंपैटिबिलिटी, यानी आपको अपना एक ट्रू partner समझते हैं, सोल partner समझते हैं, इसलिए सोलमेट का कार्ड भी आया है। ओवरऑल ये एनर्जी है गाइज, सोलमेट समझते हैं। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी, यानी कि उनको इस full moon पर आ, कुछ लोग जो हैं, आ, जो मेरे व्यूअर्स हैं, काफ़ी टाइम से इस स्पिरिचुअल कनेक्शन को फील कर रहे हैं और आप अपनी जर्नी में आगे भी बढ़ रहे हैं, स्पिरिचुअल जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी के साथ आपके जो partner हैं, स्पिरिचुअल मैच्योरिटी उनके अंदर, यानी कि वो अब इस, ये जो कनेक्शन है इसको ना बहुत स्पिरिचुअल समझते हैं। ऐसा नहीं कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की तरह, कि कुछ ना कुछ ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा कनेक्शन है। एक इस कनेक्शन में एक दिव्यता है, डिविनिटी है, ठीक है ना। तो ये मैच्योरिटी यानी कि आपको एक साथ आगे बढ़ना है तो आपके partner को भी क्लैरिटी मिल रही है। इंटीमेसी यहाँ पर है आपके partner, बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, जब इतना ज़्यादा प्यार होता है एक सोल का, एक सोल से एक कनेक्शन होता है, ट्विन फ्लेम है या higher level of soulmate connection में है आप, तो एक इंटीमेसी, फिजिकल इंटीमेसी आपके partner को फील होती है। आपको इतना ज़्यादा प्यार वो देना चाहते हैं। आप किस आ, मैं एनर्जीज़ की बात कर रही हूँ, आप मेल फीमेल जैसे भी हैं आप देख सकते हैं। ओके, इमोशनल फ्रीडम, कुछ के partner चाहते हैं कि वो इमोशनली फ्री फ्री रहें थोड़ा सा, अभी एक ग्रुप के लिए है। इनर पीस चाहते हैं वो, आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं लेकिन इनर पीस चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं कि आपको कॉल मैसेज करें या आप भी उनको कॉल मैसेज करें, क्योंकि वो अपने अंदर का जो एक शांत, क्योंकि ना ये कनेक्शन इतना इंटेंस होता है ना गाइस कि आपके जो partner होते हैं वो रन करते हैं। रन क्यों करते हैं कि उनको लग, क्योंकि इतना प्यार उनको किसी से मिला नहीं होता है जिस इस कनेक्शन में जो मिला होता है, तो वो ना रन करते हैं। उनको एक, वो अपनी ही अपने से ही रन करते हैं एक तरह से देखा जाए तो वो अपने आप से ही रन करते हैं, वो आपसे नहीं रन करते हैं, वो अपने आप से रन करते हैं कि नहीं मैं इतना प्यार नहीं झेल सकता भाई या झेल सकती, ठीक है। मैनिफेस्ट कर रहे हैं, काफ़ी फिजिकल इंटीमेसी की वो एनर्जी है, मैनिफेस्ट कर रहे हैं क्योंकि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, अपने आप से प्यार कर रहे हैं, ये भी वो सोचते हैं। आपने अपनी बाउंड्रीज़ बना ली हैं, आपके अंदर एक विजडम, आपको एक एक तरह से आपने उन चीज़ों को बिल्कुल क्रॉस कर देते हैं, कांटा मार देते हैं उन चीज़ों पे जो आपको पसंद नहीं है। तो आपके partner भी इन चीज़ों का ध्यान रख रहे हैं कि भाई अब वो मेरी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेगी या इस चीज़ को आ, क्या कहते हैं, अगर मैं आ, कुछ भी आ, जैसे आपके पास्ट में कुछ भी बातें हुई थी तो उन चीज़ों को रिकॉल करते हैं कि अब मैं वो चीज़ नहीं करूँगा, क्योंकि आप अपने आप से प्यार करने लगे हैं, अप, अपने आप की जो पावर है आप उसमें आ रहे हो, तो उन चीज़ों को वो समझते हैं। अगर उन्होंने इस चीज़ को अगर आपके साथ कुछ भी आ, जैसे आपको लगता होगा कि गलत चीज़ें की हैं, गलत आ, एक रूड बिहेवियर उनका रहा है पास्ट में, तो वो अब नहीं आ, होगा। मतलब कि वो ये सोच रहे हैं, कैसे बताऊं, मतलब कि वो आपसे डर रहे हैं एक तरह से कि अगर मैंने कुछ भी कॉल मैसेज पे कुछ भी अगर उसको इस तरह की कुछ ऐसी नेगेटिव बातें करी तो मैं कहीं खो ना दूं, है ना। आप इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो गए हैं, ये मैं कहना चाह रही हूँ। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुके हैं और आपको वो जानते हैं क्योंकि वो बहुत इंट्यूट इंट्यूटिव होते हैं और अगर आपकी बात नहीं हो रही तब भी वो इंट्यूटिव होते हैं, समझ लेते हैं चीज़ों को, क्योंकि आपकी एनर्जी वहाँ तक जाती है गाइस। आप आपकी जो लाइट है वो वहाँ तक जाती है और ये जो लाइट है ना, ये वो यही लाइट उनको उस अंधेरे से दूर करती है। या थर्ड पार्टी है या नेगेटिव पीपल हैं या कुछ भी है, कुछ भी गलत है उनके आसपास, जो मैनिपुलेट मैनिपुलेटिंग वाली जो चीज़ें होती है, मैनिपुलेट होते हैं आपके partner, वो चीज़ों से दूर होते हैं जब आपकी लाइट उन तक पहुंचने लगती है। अगर आपको कार्ड नहीं दिख रहा, सॉरी।
ओके, अब दिख रहे होंगे, है ना? चलिए, तो यहाँ पर ये एनर्जी आपके partner आपको मैनिफेस्ट करते नज़र आ रहे हैं, एक कंपैटिबिलिटी फील करते हैं। टैरो से देख लेते हैं हम लोग पहले कि क्या एक्शन लेंगे आपके partner. बहुत अच्छी एनर्जी है, स्पिरिचुअल पाथ पे है आपके partner भी, हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, सोलमेट का कार्ड है यहाँ पे, आ, तो आ, एक सोल कनेक्शन फील कर रहे हैं आपके साथ। बहुत ब्यूटीफुल सी एनर्जी है, आपको अपना सोलमेट समझते हैं। टैरो से देख लेते हैं, सन का कार्ड है, पहले ही कार्ड सन का कार्ड आ गया। एक हैप्पीनेस, एक अल्टीमेट हैप्पीनेस क्या कहते हैं, चाहते हैं आपके partner आपके साथ, और वो क्लैरिटी आपके partner को मिलेगी और मिली है, और वो वो क्लैरिटी है ऑलरेडी उनके साथ, लेकिन कहीं ना कहीं कंफ्यूजन के बादल उनके दिमाग में छाए रहते हैं। वो कंफ्यूजन जो होता है उससे दूर हटेंगे अब, ओके। और ये हैप्पीनेस आपकी लिखी हुई है गाइस ऑलरेडी, ये खुशियाँ आपकी हैं और इनको कोई छीन नहीं सकता, ठीक है। तो ये इन पे, इस चीज़ पर शक मत किया कीजिए आप लोग कि मेरा partner मेरे साथ आएगा या नहीं आएगा, हमारा रीयूनियन होगा या नहीं होगा, ऐसा नहीं है। आपका रीयूनियन होगा, लिखा हुआ है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। आप बस वेट मत किया कीजिए, अपने आप पर काम कीजिए। दूसरा है, जो भी नेगेटिविटी थी आपके partner उससे दूर जा रहे हैं, एक पॉजिटिविटी की तरफ जा रहे हैं आपके partner, ठीक है। और <clears throat> आपके partner एक अपनी पावर में आ रहे हैं, एक एम्परर की पोजीशन पे हैं वो, और इस एनर्जी में है, बिल्कुल आपके लिए वो रेडी हैं। लेकिन उनको अभी ये मत सोचना कि रेडी हैं, मैम ने कह दिया तो हाँ मैं कॉल कर लेती हूँ, कर लेता हूँ, मैसेज कर देता हूँ, नो, ठीक है। जब तक उनको एक डिवाइन की तरफ से सिग्नल नहीं मिलेगा आपको बिल्कुल करने की ज़रूरत नहीं है। डिवाइन टाइमिंग आने दो, आप अपने आप ही ऑटोमेटिकली कर दोगे, ठीक है। कोई डाउट नहीं होगा आपके आपके दिमाग में उस टाइम। The devil बिल्कुल एक एक बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं एक तरह से, एक जो नेगेटिविटी थी उनके दिमाग में आपको लेके वो दूर हो रही है। काफ़ी परेशान से हो रहे हैं कि ये देखिए मिसिंग वाली एनर्जी, यही मैं सोच रही थी कार्ड क्या बताएगा, तो वही है कि मिसिंग वाली एनर्जी है, काफ़ी फिजिकल इंटीमेसी की एनर्जी है यहाँ पर, ठीक है। ओके, ये कार्ड आ रहा है, मैं लेती हूँ इसको। बिल्कुल एक्शन लेंगे आपके लिए। एक्शन के लिए मैंने बोला कि एक्शन लेंगे, एक्शन लेते हुए ना, क्योंकि क्लैरिटी मिल रही है, नेगेटिविटी से दूर जा, जा रहे हैं वो, और एक एम्परर की पोजीशन पे हैं, एम्परर की एनर्जी में है, है ना। थ्री ऑफ सॉर्ट, बहुत काफ़ी दिल टूट चुका है उनका, थर्ड पार्टी ने तोड़ दिया है, बिल्कुल दूर जा चुके हैं थर्ड पार्टी से, काफ़ी परेशान हुए हैं, तभी आपकी याद आई है उन्हें, तभी वो एक सन की तरह देखते हैं आपको कि इसके आने से मेरी लाइफ में कितनी खुशियाँ आई थी और मैंने इसी को छोड़ दिया। अब फिर से उनको क्लैरिटी मिल रही है।
कुछ के partner काफ़ी कंफ्यूजन में है, कंफ्यूजन दूर होगा आपके partner का, ऐसा नहीं है। कभी कुछ सोचते हैं, कभी कुछ सोचते हैं। स्टैंड लेते हुए नज़र आ रहे हैं अपने लिए, प्रोटेक्शन लिए हुए हैं नेगेटिव पीपल जो हैं और कुछ भी आसपास के जो चीज़ें हैं उनसे काफ़ी अपना बचाव कर रहे हैं आपके partner, जो भी कार्मिक्स हैं, जो भी गलत लोग हैं। किंग ऑफ पेंटिकल बिल्कुल आगे बढ़ेंगे, अबंडेंस आपके partner की लाइफ में आ रही है और आपकी तरफ एक्शन ले, लेंगे guys. आपको बहुत मिस कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए आपको बहुत मिस कर रहे हैं, काफ़ी मिस कर रहे हैं। बॉटम ऑफ द डेक है इस ace of pentacles. Ace of pentacle यानी कि डटे डटे हुए हैं आपके partner, बिल्कुल भी हार नहीं मान रहे हैं इस कनेक्शन को लेके। जो भी परेशानियां थी दूर होंगी। ऑनलाइन आपको कॉल मैसेज कर सकते हैं, ऑनलाइन आप लोग मिले हैं, ठीक है ना, ये है। और बिल्कुल अपनी एक स्पिरिचुअल वे में आगे बढ़ते नज़र आ रहे हैं, अपनी अबंडेंस में आगे बढ़ते नज़र आ रहे हैं। वो एक विक्ट्री चाहते हैं, एक शुरुआत चाहते हैं इस रिश्ते में, एक विक्ट्री चाहते हैं इस कनेक्शन में, ठीक है। तो ये है बात, तो देर किस बात की है, इनर वर्क कीजिए, देर किस बात की है। इसका मतलब ये नहीं कि आप कॉल मैसेज कर देंगे। मैं ही, मैंने इसलिए बोला है कि खुश हो जाइए, है ना, खुश होने का टाइम है। ओके, चलिए, आपके partner का हार्ट चक्र ओपन हुआ है guys आपके लिए। आपके, आपके लिए जो वो गलत सोचते थे ना, अब वो बहुत एक पॉजिटिव वे में सोच रहे हैं कि यार यही मेरा कनेक्शन है, ठीक है। कुछ के partner बहुत उदास हैं, अभी भी काफ़ी उदास हैं, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी में भी हैं, नेगेटिव भी सोच रहे हैं कि क्या है, क्या था, ये है, क्या क्या करूँगा इस कनेक्शन में रह के, या क्या होगा इसका रिश्ते का, है ना। उनको ये नहीं पता ये सोल कनेक्शन है, उनको तो ये पता है कि बस ये मेरा, मैंने इससे प्यार किया, ये मेरा प्यार है। और फिर सेपरेट आप हुए तो सेपरेट भी इसलिए होते हैं कि आपके partner, यूनिवर्स की मर्ज, जो भी मर्ज़ी होती है, बट आपके partner रन करते हैं ये सोच के कि ये कैसा कनेक्शन है, अजीब सा उनको लगता है। सौरो, बिल्कुल आपके partner बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में है कुछ के, कुछ उनका लॉस हुआ है guys अभी, या तो जॉब उनकी जा सकती कुछ के लिए है, ठीक है। बताना मुझे कमेंट बॉक्स में। आप कुछ की बिल्कुल क्लैरिटी, सन मैंने बोला क्लैरिटी मिलेगी, एक सच्चाई उनके सामने आएगी इस रिश्ते में, इंटेंशन वो अच्छी रख रहे हैं इस रिश्ते में, ठीक है। चीज़ों को समझने के लिए काफ़ी क्लोज़ हैं वो इसमें, है ना। और जो भी बुरी चीज़ें हैं उन्होंने पीछे छोड़ दी हैं। एक तरह से फेयरवेल का टाइम आ गया, बस बाय दी एंड करो, अब अब मैं आगे बढ़ा, ठीक है। एक तरह से बुरी चीज़ों का अंत। और देख लेते हैं क्या है वो, क्या कहें माइकल प्लीज़ बताइए और क्या है।
काफ़ी टाइम से मैंने डिटेल में रीडिंग नहीं की है गाइस, I am sorry. आप लोग बहुत मिस करते हैं, मैं जानती हूँ, मुझे काफ़ी एनर्जी फील होती है आप लोगों की। लॉयल्टी, बिल्कुल आपके partner एक लॉयल हैं, वो कह रहे हैं कि मैं आपके लिए लॉयल हूँ, प्लीज़ मुझे छोड़ो मत और मेरे बारे में बुरा मत सोचो, विश्वास रखो, है ना। आपके partner ये कह रहे हैं। साइलेंस है अभी थोड़ा सा, एक तरह से पॉज मोड पे हैं, चीज़ों को सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, उनके पास कोई शब्द नहीं है, ठीक है, क्या करूं क्या कहूं, कुछ शब्द ही नहीं है कुछ के partner में ऐसा फील कर रहे हैं। बिटरनेस कुछ के लिए क्या है, रिसेंटमेंट की एनर्जी है, एंगर की एनर्जी है, और काफ़ी आपके partner जो भी कड़वे शब्द कहे होंगे आपके, आपको वो चीज़ें आपके partner को अब समझ में आ रही हैं कि कितना बुरा लगता है जब थर्ड पार्टी ने उनको ऐसे बोला, ठीक है, ये चीज़ें भी हैं। कुछ नाराज़गी भी है कुछ लोगों के लिए कि कुछ अगर आपकी लड़ाई झगड़े हुए हैं तो वो चीज़ें भी वो सोच रहे हैं कि ऐसा क्यों किया, ठीक है। इस full moon पे आज जो है full moon है, कंफ्यूजन तो दूर होगा, सीक्रेट्स उनके सामने जो भी हैं वो रिवील होंगे, थर्ड पार्टी के या जो भी आपके बीच में सेपरे-, सेपरेशन हुआ है, वो चीज़ें जो आ-, आपके बीच में वो समझ नहीं पाए थे, आप भी सोचते थे मेरे भी बस कि ऐसा क्यों किया मेरे partner ने मेरे साथ, इतना बड़ा धोखा क्यों किया, वो सब अब, अब आपके partner को ना सारे सीक्रेट जो भी थर्ड पार्टी के, जो भी थर्ड पार्टी की एनर्जी आ रही है मुझे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, कि वो अब सारी चीज़ें ना, वो जो भी मिस्ट्री बनी हुई थी वो सब रिवील होंगे, अब सामने आएंगे, पर्दाफाश। ओके, चेंजेस बिल्कुल आ रहे हैं आपके partner में, काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं बट ठीक है, अच्छे के लिए होता है जो होता है। शॉकिंग, कुछ ना कुछ तो टर्मॉइल सिचुएशन है कुछ लोगों के partner के बीच, आप लोगों के बीच, है ना। आ, कुछ ना कुछ तो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें घटी हैं जो आप आ, को ऐसा लगता था नहीं ऐसा नहीं हो सकता, बट कुछ ना कुछ हुआ है आप लोगों के साथ, बताना मुझे। और आ, कुछ परेशानियां हुई हैं, या तो फैमिली में हो सकती हैं आपके partner की, आपके और आपके partner के बीच में हुई है, कुछ ना कुछ उनके साथ हुआ है। उनकी इंट्यूशन काफ़, कुछ लोगों के जो partner हैं उनकी इंट्यूशन बहुत है, मैंने इंट्यूशन तो कुछ लोगों के partner नहीं सभी के, क्योंकि स्पिरिचुअल कनेक्शन है गाइज, इंट्यूशन तो उनकी बहुत हाई होती है, ठीक है। टेलीपैथी आपकी बहुत अच्छी है, अगर आपको कुछ भी होता है तो उनको पता चल जाता है, कहीं ना कहीं मैसेज आ जाता है कि ये तुम ठीक हो गया, आ, मैंने ऐसे ड्रीम देखा, कहीं आपको ऐसी चोट तो नहीं लगी है, आपके अंदर भी आ जाता है, भाई मेरा partner ठीक है क्या, मेरा दिल क्यों घबरा रहा है। इस तरह से आपकी, आप टेलीपैथिकली अपने partner से जुड़े होते हैं। आपके partner आपको बहुत स्टॉक करते नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे।
और देख लेती हूँ, एंजल्स काफ़ी मैसेज देना चाहते हैं आप लोगों को, और देख ले रही हूँ। रनिंग, हम्म, कुछ के partner अभी कोई बीच में बातें हुई हैं आपकी, बट फिर से ऑन ऑफ ऑन ऑफ हुए हैं, फिर से आपके partner रन कर गए हैं। कुछ यहाँ पर ऐसी एनर्जी आई है। केमिस्ट्री काफ़ी अच्छी है लोगों की, आपके बीच में केमिस्ट्री तो बहुत अच्छी है, बट कहीं ना कहीं आप इतना ज़्यादा उम्मीदें लगा बैठते हो कि आपके partner आपसे रन करते हैं, है ना। आ, एक आप में स्पार्क है, एक अट्रैक्शन है आपके अंदर, एक आप बहुत ज़्यादा आपके अंदर जो पैशन है वो आपके partner को बहुत पसंद है गाइस, और इसी वजह से आपकी तरफ अट्रैक्टेड हैं। और आपके बीच की जो केमिस्ट्री है बहुत ही कंपैटिबिलिटी है, बहुत अच्छी है। इन्फैचुएशन एक लगाव है, है ना, और एक एडिक्शन है आप लोगों को एक दूसरे के लिए। लस्टिंग वाली देखिए, मैंने बोला ना यहाँ पे फिजिकल इंटीमेसी की एनर्जी है, लस्टिंग वाला आ गया। डेविल भी इसीलिए यही एनर्जी दिखा रहा है कि आपके बीच, दोनों के बीच में ये एनर्जी है। ज़्यादातर आपके partner के अंदर है कि काफ़ी फिजिकल इंटीमेसी की यहाँ पे एनर्जी है, काफ़ी सेक्सुअली अट्रैक्टेड है आपकी तरफ। ओके लास्ट, चलिए मैं थोड़ी लंबी रीडिंग हो जाएगी गाइस, कोई बात नहीं, काफ़ी टाइम बात कर रही हूँ तो मैं आपको डिटेल में ही बताना चाहूँगी। यहाँ से देख लेते हैं क्या गाइडेंस है। वो क्या कहेंगे माइकल, यहाँ से मेरे व्यूवर्स के लिए क्या गाइडेंस है प्लीज़ बताइए। काफ़ी लेट रीडिंग कर रही हूँ गाइस, सॉरी। फिर से बता रही हूँ, अगर किसी को रीडिंग करवानी है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, मेरे से कांटेक्ट कर लीजिएगा। Okay, step out of your comfort zone आप लोगों के लिए क्या है गाइडेंस, कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए मेरे व्यूअर्स जो देख रहे हैं, ठीक है। It's time to release negativity. बिल्कुल full moon पर जो भी नेगेटिविटी है रिलीज़ करनी चाहिए और एक अच्छी पिक्चर अपने सामने बनाइए कि आपको करना क्या है लाइफ में, ठीक है ना। तो एक क्लैरिटी अपने अंदर लेके आइए कि आपको करना क्या है, एक कंफर्ट जोन से आप बाहर निकलिए गाइस। ओके, ये आपके लिए अच्छी गाइडेंस है full moon पर। और देख लेते हैं आपके partner क्या कहना चाहते हैं आपसे, देख लेते हैं। You sound sexy over the phone. आप फ़ोन पे बात करते हो ना, आपकी आवाज़ उनको बहुत सेक्सी नज़र, सेक्सी लगती है। वाओ। और क्या है, you love me for what I am. वाह। और क्या है, you respect everything I like. और you are very forgiving. वाह, इसलिए आपके partner आपको बहुत प्यार करते हैं और दिल से प्यार करते हैं क्योंकि आप अच्छे हो। You appreciate me.
ओके, दो कार्ड और लेते हैं। You are my strength and you are my home, ये हमेशा आता है मेरे पास। और बॉटम ऑफ द डेक है you bring peace to me, okay. You are my strength, बिल्कुल आप उनकी स्ट्रेंथ हैं, आप उनकी एम्प्रेस हैं, बिल्कुल वो समझते हैं। आप, आपके साथ बात करने से, आपके साथ रहने से उनको ऐसा फील होता है जैसे मैं अपने घर आ गया हूँ, अपने घर आ गई हूँ, घर जैसा फील होता है आपके साथ। आपको बहुत प्यार करते हैं, ऐसी एनर्जी है। जो व्यूवर्स अभी बीच में फ़ोन कॉल पर बात करते, फ़ोन करते थे, कॉल मैसेज में कुछ भी आप करते थे, कहीं ना कहीं खटपट हुई है तो उनके लिए गाइडेंस आ रही है मुझे। बिल्कुल आप परेशान मत होइए, अपना नमक कीजिए और अपने partner को डिवाइन पर सरेंडर कर दीजिए। अगर आप ट्विन फ्लेम हैं या higher level of soulmate connection में है गाइज, तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना ध्यान रखिए, अपना, अपनी तरफ ध्यान दीजिए, डिवाइन उनको अपने आप संभाल लेंगे। ओके, तो अभी के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी।